वास्तु शास्त्र में हमारे जीवन में शुब और अशु प्रभाव डालने वाले स्थितियों के बारे में विस्तार से बताया गया है इसमें यह भी बताया गया है कि अगर आपके घर में बंद पड़ी या तूटी हुई दिवार घड़ी लगी है तो आपका दुर्भाग्य शुरू हो जाएगा लेकिन आप कुछ बातों को ध्यान में रखकर इस दुर्भाग्य को दूर कर सकते हैं तो आए जानते हैं इन मातोपुण बातों के बारे में घर में बंद पड़ी या तूटी हुई दिवार घड़ी नहीं लगानी चाहिए इससे घर में सकारात्म कूर्जा कम होने लगती है और नकारात्मक्ता बढ़ती है इसे कारण आपका दुर्भाग्य शुरू हो जाता है इसके साथ ही आपको घर के में गेट के उपर घड़ी नहीं लगाने चाहिए ऐसा करने से घर से बाहर की नकारात्मक्ता आपके जीवन में प्रवेश करने लगती है और तनाव बढ़ने लगता है वास्तु के अनुसार घर के दक्षिन दिशा में यम का वास होता है जाती है इसलिए इस दिशा में घड़ी लगाने से घर के मुख्या की सेहत पर भी असर पड़ सकता है दिवार घड़ी को घर के पूर्व पश्यम और उत्तर दिशा में लगाना शुब माना जाता है पूर्व दिशा में लगाई गई घड़ी घर का वातावर शुब और प्यारवाला बनाए रखती है पश्चिमी दिशा में घड़ी लगाने से घर के सदस्यों को नए आउसरों की प्राप्ति होती है और तरदिशा में लगाए गई घड़ी घर को पैसो के नुकसान से बचाती है